दोस्तों देखिए, आज हमारा ये शिव पुराण हमारा पुराण है और इसमें सारी कथा शिव जी के बारे में लिखा है। और जो वो जो जो कथाएं प्रभु राम से वो शंकर जी ने पार्वती जी की हैं, वो सारी सब कथा इसमें विस्तृत है। आपको एक एक करके थोड़ी सी पढ़कर सुनाएंगे। अगर आपको अच्छी लगेगी लगी तो हमें लाइक करना और बटन दबाकर क्लिक करें। दोस्तों बोलो शिव पुराण भगवान की जय। ये पुराण परम उत्तम शास्त्र है। इसे इस भूतल पर भगवान शिव का बाट में यानी स्वरूप समझना चाहिए। इस सब प्रकार के इसका सेवन करना चाहिए। इसका पठन श्रवण सर्वमात्र रूप ही है। इससे शिवी भक्ति पाकर श्रेष्ठतम स्थिति में पहुंचा हुआ मनुष्य शीघ्र ही शिव पद को प्राप्त कर लेता है। इसलिए संपूर्ण यत्न करके मनुष्य इस पुराण को पढ़ने की इच्छा करते हैं और अथवा इच्छा रखनी चाहिए। अध्ययन को अभिष्ट साधन माना है। इस तरह इस, इसका प्रेम पूर्वक श्रवण भी संपूर्ण मनोवांछित फलों को देने वाला है। भगवान शिव के इस पुराण को सुनने से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है तथा जीवन में बड़े बड़े उत्कृष्ट भोगों का भोग करके अंत में शिवलोक को प्राप्त कर लेता है। ऐसे पुराण नामक ग्रंथ चौबीस हजार श्लोकों से युक्त है। इसकी सात संहिताएं हैं। मनुष्य को चाहिए कि इस भक्ति ज्ञान वैराग से संपन्न हो और बड़े आदर से इसका श्रवण करे। सात संहिताओं से युक्त यह दिव्य शिव पुराण है और परम ब्रह्म परमात्मा के समान विराजमान है। ये सबसे उत्कृष्ट गति प्रदान करने वाला है। जो निरंतर यानी अनुसंधान पूर्वक इसको पढ़ता है और शिव पुराण को वाचता है पर पढ़कर सुनाता है, नित्य प्रेम पूर्वक इसका पाठ करना चाहिए। वह वह पूर्णात्मा है। इससे संयम नहीं है। जो उत्तम बुद्धि वाला पुरुष अंतकाल में भक्ति पूर्वक इस पुराण को सुनता है, उस पर अत्यंत प्रसन्न हुए भगवान महेश्वर उसे अपना पद धाम प्रदान करते हैं। जो प्रतिदिन आदर पूर्वक इस पुराण का पूजन करता है, वह संसार में संपूर्ण भोगों को भोग कर अंत में भगवान शिव से पद को प्राप्त कर लेता है। जो प्रतिदिन आलस रहित हो रेशमी बस आज से वेष्टन में इस पुराण का सत्कार करता है, उसे सदा सुखी होता है। यह शिव पुराण निर्मल तथा भगवान शिव का स्वर्ग स्वरूप है, जो यही लोक और परलोक में भी सुख चाहता हो, इसे आदर के साथ प्रयत्न पूर्वक इसका सेवन करना चाहिए। यह निर्मला में अत्यंत शिव पुराण धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को चारों पुरुषार्थों को देने वाला है।
अतः सदा प्रेम पूर्वक इसका श्रवण और ये विशेष पाठ करना चाहिए। तो दोस्तों, ये छोटी सी कथा शिव जी भगवान की अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। कल दोस्तों महाशिव पुराण की कथा और आगे पढ़कर सुनाएंगे। अगर आप को अच्छी मतलब सही लगी हो तो सही कमेंट करना और गलत करी तो भी कमेंट करना। तो आपको दोस्तों बोलो शिव पुराण में भगवान की जय।